आज बाजार को देखकर मेरे दिमाग में एक गाना आ रहा था यार, बेखुदी में कदम उठ गए जो सनम, लुट गए लुट गए लुट गए आज हम। भैया सुबह बाजार को ऐसा सम्मोहित कर दिया था, बाजार इतना घेर दिया था, बाजार को एकदम ठंडा कर दिया था, सबको लग रहा था गया गया गया। लोगों ने बेखुदी में शॉर्ट मार दी और उसके बाद जो बाजार को लास्ट आवर में खींचा, देखने वाला सीन था, किसी को उम्मीद नहीं थी और बाजार अच्छा खासा चढ़ा दिया। आपको क्या लग रहा था? अब आप बताइए, इस माहौल में आपसे फायदा हुआ नुकसान हुआ, कमेंट में जरूर लिखना। मैं तो खैर हर माहौल में प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से प्रॉफिट निकालता ही हूँ। तो आपने आज क्या किया कमेंट में जरूर लिखना। डार्लिंग मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ। बाकी अब आपको क्या लग रहा है, बाजार कहाँ जाएगा, क्या लग रहा है? मैंने इस बात की बड़ी चर्चा करी है, कैंडल स्टिक चार्ट टेक्निकल क्या कह रहा है, बाकी ऑपरेटर के आगे तो सब फेल है। फिर भी मैंने आज की वीडियो में इसकी चर्चा जरूर करी है। आप अपने विचार किस तरह से बाजार आपको लग रहा है गिरेगा बढ़ेगा, कमेंट में जरूर लिखिए। मैं सारे कमेंट पढ़ता हूँ मेरी जान।
शेयर बाजार बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ एक भूल ही फाइनेंशियल तबाही के लिए काफ़ी है। मैं केवल एजुकेशनल वीडियोस ही बनाता हूँ, मैं कोई बाय सेल recommendation नहीं देता हूँ। चर्चा किए गए स्टॉक उदाहरण के लिए हैं और खरीदने या बेचने की कोई recommendation नहीं है। मेरा ये मानना है कि शेयर बाजार में निवेश किसी के कहने पर नहीं करना चाहिए, बल्कि अपने रिस्क एपेटाइट और जानकारी के हिसाब से करना चाहिए। सदा याद रखें, जिसने ली टिप उसकी हुई डिप।
शेयर बाजार में निवेश जोखिमों के अधीन है। निवेश करने से पहले सभी संबंधित दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें। हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in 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 Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भाई? लग गई जी, लग गई। <laughs> आज फिर लंका लग गई भाई। बाजार में ऐसा करिश्मा हुआ, सारा दिन बाजार को रुलाते रहे और लास्ट के एक घंटे में, आधे घंटे में, पौने घंटे में बारी बदल दी और बाजार को खींच दिया और अच्छा खासा ऊपर खींच कर बंद किया। जबकि मैं आपको बताऊं, सारे जापान मतलब एशियाई बाजार गिरकर बंद हुए। एकमात्र आपका जापान का इंडेक्स था, पता नहीं कि बंद ही ना हो, पुराना ना हो, जो हरियाली में बंद हुआ। बाकी सब बुरी तरह से कहते हैं ना, रोते पिटते नाचते गाते तो नहीं कहूँगा, अपने आप को मारते वारते लाली लाली में बंद हुए। देखो मैं आपको बताऊँ, सिर्फ निकाई था जो दो परसेंट बढ़कर बंद हुआ है।
सर ये चल रहा है ना?
कॉस्पी जो था पौना परसेंट गिरकर बंद हुआ, यानी आपका साउथ कोरिया। चाइना के सारे इंडेक्स गिरकर बंद हुए, हांगकांग भी एक परसेंट के लपेटे में गिरकर बंद हुआ, फिलीपींस का है शायद ये पी एस ई आई, ये भी एक परसेंट गिरकर बंद हुआ, यानी बुरी हालत थी। अब अगर मैं चलूँ आपको यूरोप की तरफ लेके तो वहाँ भी कोई अच्छा सीन नहीं है, सिर्फ स्विट्ज़रलैंड है जो हल्का सा कल भी हरे में था आज भी हरे में, और एक आपका रशिया हरे में, बाकी सब लाल है। आइए यूरोप चलते हैं और अमेरिका चलते हैं। अमेरिका में ठीक है पोजीशन इस वक्त, तीन इंडेक्स हरे में, स्मॉल कैप टू थाउजेंड लाल में, और हल्का फुल्का आपका कनाडा हरे में, और ब्राज़ील का बोस्पा तो आधा परसेंट गिरा हुआ है। यानी सब बाज़ार अपने हिसाब से चल रहे हैं। और हमारे बाज़ारों ने जो रिकवरी दिखाई ना, मैं बता नहीं सकता। मतलब अब हो क्या रहा है, जैसे नीचे सपोर्ट हो गई, ऊपर रेसिस्टेंस हो गई, रेसिस्टेंस में जाता है गिर जाता है, सपोर्ट पे जाता है चढ़ जाता है। अब जब ऐसा बिहेवियर होता है ना तो इसमें रिस्क होता है बड़ा भारी। रिस्क ये होता है कि जहाँ पर लोग ज़्यादा पोजीशनें बना लेते हैं, जैसे वो सपोर्ट पे जाता है, लोगों को लगता है सपोर्ट पे आएगा खरीदेंगे, रेसिस्टेंस पे आएगा बेचेंगे। अब जब वो सपोर्ट पे जाता है, अगर बहुत ज़्यादा खरीदारी आ जाती है तो फिर वो घेर देता है, सबको मार देते हैं, सब लॉन्ग कर देते हैं तो मार देता है। इसी तरह अगर वो रेसिस्टेंस पे जाता है, वहाँ लोग ज़्यादा शॉर्ट कर देते हैं तो वो फिर वो खींच देता है। तो वो डिपेंड करता है लोगों की मेंटालिटी। अब देखो आपके सामने है चार्ट, कल बाजार इक्कीस हज़ार पाँच सौ चौवालीस पे बंद हुआ था, आज गैप डाउन ओपनिंग करी, ज़्यादा बड़ी नहीं, इक्कीस हज़ार पाँच सौ उनतीस पे खुलता है, फिर वहीं घूमता रहता है। बॉटम तो तीन बार टच करने की कोशिश करता है, इक्कीस हज़ार चार सौ अड़तालीस, और वहीं घूमता रहता है। और फिर यहाँ जब पहुँचता है उसके बाद ऐसे गोली की तरह भागता है, जैसे कहते हैं ना किसी रॉकेट, किसी ने पीछे आग लगा दी, रॉकेट की तरह उड़ जाता है। और इक्कीस हज़ार छः सौ इकतालीस का बड़ा पीक बनाकर इक्कीस हज़ार छः सौ अट्ठारह पर लगभग तिहत्तर पॉइंट चढ़कर पॉइंट थ्री फोर परसेंट की तेजी के साथ बंद होता है। अब कल है nifty50 की एक्सपायरी। अब क्या बोले, एक बार तो बाजार ने इक्कीस छः सौ काट दिया, इक्कीस छः सौ को लोग कह रहे थे बड़ा मजबूत सपोर्ट है, वो कट गया, उसके नीचे क्लोजिंग भी दे दी, पर आज उसके ऊपर दिए। तो बाजार में ना इस वक्त प्रिडिक्टेबिलिटी नहीं है। अब आप कहोगे sir D I F I क्या कर रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय इंडिकेटर्स क्या हैं। अब मार्केट मूड तो अभी भी ग्रीड का बना हुआ है, पचास से ऊपर है, छप्पन पॉइंट एट वन, जबकि कवर हो गया ना ये। अब ये देखो थोड़ा सा बड़ा ही हुआ है तो कोई बहुत अच्छी बात नहीं, ये भी बड़ा हुआ है अच्छी बात नहीं, ये थोड़ा गिरा हुआ है अच्छी बात है, ये थोड़ा गिरा हुआ है। यानी इंटरनेशनल इंडिकेटर्स चारों के चारों रीजनेबल रेंज में है, थोड़े से बढ़ गए हैं, थोड़े से घट गए हैं, थोड़े से फेवरेबल है, थोड़े से अनफेवरेबल है। भाई इतनी माइन्यूट मूवमेंट को काउंट नहीं किया जाता। अब एफ आई को देखो, आज एफ आई ने कोई सेगमेंट नहीं है जिसमें छोड़ा हो, सब में बिकवाली की है और बड़ी बिकवाली साढ़े तीन हजार करोड़ की करके गए हैं। और डी आईज ने एक बड़ा माल आज प्लस कर लिया दो हज़ार अस्सी करोड़ का, और तीन सौ अट्ठावन पॉइंट बाजार बढ़कर बंद हुआ।
और फिर आज बाजार तेज हो गया, तो इसका मतलब रिटेल भी काट गए, एफ आईज भी काट गए, सिर्फ डी आईज थे जो माल प्लस करके चले गए। अब ये अभी भी थोड़ा सा बहुत हाई तो नहीं है, ओवर बॉट तो नहीं है, पर ठीक है, और ये भी ठीक है, मतलब रीजनेबल रेंज में दोनों तरफ के एंड्स ओपन है। इसकी तो हमने चर्चा कर ली थी। आज भागे कौन से आप देखो, सिप्ला, अदानी, रिलायंस। रिलायंस अचानक ही सतहत्तर रुपये भाग गया। जब मैंने इसका सौदा काटा था, मैंने एक फ्यूचर काटा था इसका, तब सतहत्तर रुपये भाग गया था, अचानक ही भागा, पता नहीं क्या हुआ साले को, मतलब मैं खुद हैरान था। फिर मैंने कहा यार एक प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं, तो मैंने उसकी एक लॉट की प्रॉफिट बुकिंग कर ली। ठीक है ना यार, अब देखो, अब पता नहीं कल क्या होगा, कल का कुछ पता नहीं है, आज है, अब मौज ले लो, बाहर ले लो, कल किसने देखा जो हम अब कुछ कह पाएँ। मैंने छब्बीस एट्टी नाइन पे काटा था, छब्बीस नाइन्टी टू पे क्लोज दिया इसने, बहुत तेज हो गया था। एच सी एल टेक भी तेज रहा, Adani port, I C I C I bank, Tata Motors, ये तेज रहे। अब गिरने वालों में O N G C, Divi's lab, N T P C, B P C L, power grid, UltraTech cement और कोल इंडिया। अब आप देखो ये बहुत बड़ा एक पीरियड है जिसमें ये कंसोलिडेट ही कर रहा है। आज नीचे जाकर रिकवरी ले ली आज, जबकि आप देखोगे इसने मिडल बोलिंजर बैंड को भी काट दिया था एक बारी। देखो यार, Technical Analysis की मैं बात करूँ ना, तो ऐसा लगता है कि बाजार को गिरना चाहिए, कम से कम इक्कीस हज़ार के लेवल के आसपास टच करना चाहिए एक बारी, ऐसा लगता है। पर लगना तेल लेने के अगर ऑपरेटर नहीं गिरेगा तो। एम ए सी डी चार्ट पे देखो बेरिश क्रॉसओवर मजबूत हो रहा है, आर एस आई फिर अभी चौंसठ के आसपास है, तो गुंजाइश है। अब कल एक्सपायरी है, इसको समझने की कोशिश करते हैं। इक्कीस छः सौ अट्ठारह बाजार बंद हो, इक्कीस छः सौ पकड़ो, इक्कीस छः सौ पे कॉल राइटिंग कम हुई है, पुट राइटिंग बढ़ी है, तो इसका मतलब इक्कीस छः सौ पर कहीं ना कहीं पुट राइटर्स का कॉन्फिडेंस ज़्यादा है, यानी बाजार में मजबूती आ गई है। और उसके ऊपर चले जाओ सौ पॉइंट ऊपर, तो देखो कॉल राइटिंग बढ़ गई है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, और पुट राइटिंग बढ़ी है लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं है। इससे ऊपर चले जाओ इक्कीस आठ सौ पे तो और कॉल राइटिंग बढ़ गई है, मैक्सिमम पेन भी यहीं पर है। अच्छा, इक्कीस पाँच सौ पे जाओ तो कॉल राइटिंग बढ़ी है, उतनी नहीं बढ़ी जितनी पुट राइटिंग बढ़ गई है, यानी इक्कीस छः सौ और इक्कीस पाँच सौ पे आप देखोगे मैक्सिमम पेन है। तो पता कुछ भी नहीं चल रहा पोजीशन होगा। अब अगर ऑपरेटर ने सारी की सारी कॉलें पुट्टे बेची हुई हैं तो कल बस वो इक्कीस छः सौ के आसपास घुमाता रहेगा और बाजार बंद कर देगा। और अगर उसने किसी एक साइड की लॉन्ग पोजीशन बना रखी है, मतलब बाई कर रखी है, अगर कॉलें उसने बाई की है तो कल ऐसा खींचेगा आप याद रखोगे। पुट्टे बाई किए तो एक बार तो बहुत बुरी तरह से गिर देगा। तो अब क्या होगा, अब ये कल ही पता चलेगा। आप कहोगे सर आप तो दोनों बातें कह रहे हो, तो बाजार में हो भी तो दोनों ही रहा है।
मेरे दोनों कहने से क्या नहीं हो रहा बताओ। मैं आपसे कहता हूँ तेज भी हो सकता, मंदा भी हो सकता, दोनों ही काम हो जाते हैं, सुबह मंदा शाम को तेज। अब कल सुबह तेज शाम को मंदा, दो तीन दिन चार दिन हो गए ऐसे ही हो रहा है। तो बात तो मेरी ठीक निकल रही है ना। अब मैं तो अपना प्रॉफिट बुक कर ही लेता हूँ, प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामना से आज भी कर ही लिया है। अच्छा, मंथ में ज़्यादा चेंज नहीं है, वहाँ पर थोड़ा सा इक्कीस हज़ार पे पुट राइटिंग बढ़ी है, वहीं मैक्सिमम पेन है, बाईस हज़ार पे कॉल राइटिंग बढ़ी है और वहीं मैक्सिमम पेन है, और टोटल मैक्सिमम पेन जो है वो इक्कीस हज़ार के लेवल पे है। अब देखो पीसीआर में कितनी बढ़िया रिकवरी आई आज। जो पीसीआर कल पॉइंट सिक्स फाइव हो गया था, आज एकदम पॉइंट नाइन वन हो गया, जबकि मंथली वाला देखोगे गिरा है, हालांकि मंथली है तो बुलिश ही वन पॉइंट थ्री नाइन के लेवल पे है। अब निफ्टी बैंक को देखो, ये भी चौथाई प्रतिशत बढ़कर बंद हुआ। अब ये सैंतालीस हज़ार दो सौ बयालीस में बंद हुआ था, आज सैंतालीस हज़ार तिहत्तर में खुलता है और शुरू में बॉटम बनाता है सैंतालीस हज़ार दस का, फिर थोड़ी रिकवरी लेता है, उसी रेंज में घूमता रहता है, उसमें थोड़ा अपर साइड पे बंद हो जाता है। इसमें उतनी मतलब सात दिन एक स्टेबिलिटी सा माहौल रहता है। सैंतालीस हज़ार चार सौ तेईस का पीक बनाता है और उसके आसपास ही सैंतालीस हज़ार छः सौ तीन सौ साठ पर बंद होता है, और मोस्ट ऑफ द पीरियड वो एक थोड़ा सा नैरो रेंज में घूमता रहता है, शुरू में गिर के रिकवरी करने के बाद। आईसीआईसीआई बैंक तेज था, इंडसइंड बैंक तेज था, एचडीएफसी बैंक तेज था, bank of Baroda, Federal Bank ये तेज थे। गिरने वालों में सबसे ज़्यादा आज बंधन बैंक गिरा हुआ था, कल भी मारा आज भी मारा। Axis bank, AU small finance, SBI, PNB, IDFC first bank गिरे पड़े थे। अब इसका तो देखो, मैंने कहा था ना, आप ध्यान से देखो, इसने लोअर बोलिंजर बैंड को भी टच कर दिया। तो ये तो अगर चार्ट की बात करो, देखो ऑपरेटर क्या घंटी बजाएगा, क्या सिक्का चलाएगा, क्या बाजार में चक्रव्यूह बनाएगा, ये तो ऑपरेटर जानता है। पर एक बात बिल्कुल साफ है जो नजर आ रही है कि चार्ट के ऊपर चार्ट ये कह रहा है भाई साहब तेजी खत्म है, अब थोड़ा मंदी आ सकती है। चार्ट ने क्लियर कट डिक्लेरेशन दे दी है, तीन दिन से दे रहा है। देखो मंडे को मिडल बोलिंजर बैंड के नीचे पहली बार क्लोजिंग दी, लोअर मिडल बोलिंजर बैंड के नीचे ना लोअर मिडल में क्लोजिंग दे दी, ठीक। ट्यूसडे को यानी कल सारा दिन कैंडल लोअर बोलिंजर बैंड में रही, आज लोअर बोलिंजर बैंड को टच करके रिकवरी लेकिन है मिडल लोअर हाफ के अंदर ही है। तो कैंडल स्टिक चार्ट तो साफ कह रहा है कि बाजार में कमजोरी है। आरएसआई भी 52 के आसपास है, एमएसीडी पे क्रॉस ओवर बढ़ रहा है। तो ऑपरेटर करे, करेगा क्या, बड़ा कहना मुश्किल है, लेकिन कैंडल स्टिक चार्ट तो ये कह रहा है कि भैया सुख भरे दिन बीते रे भैया, अब मंदी आए हो रे। अच्छा आपको क्या लग रहा है कमेंट में लिखो, आपको क्या लग रहा है कमेंट में लिखो। अच्छा अब यहाँ देखो निफ्टी बैंक का अब नया हफ्ता शुरू हुआ है। अब नए हफ्ते में तो पैंतालीस पाँच सौ पर पुट राइटिंग हाईएस्ट है, सैंतालीस पाँच सौ पे कॉल राइटिंग है, सैंतालीस हज़ार पे भी अच्छी खासी पुट राइटिंग है और सैंतालीस हज़ार तीन सौ साठ पे बाजार बंद हुआ है और सैंतालीस पाँच सौ पे भी पुट राइटिंग स्ट्रॉन्ग है और मैक्सिमम पेन सैंतालीस पाँच सौ पर है।
अब पीसीआर की जो शुरुआत हुई है अच्छे लेवल पे हुई है पॉइंट नाइन थ्री और मंथली वाला पॉइंट नाइन सेवन, उसमें रिकवरी है। अब मैंने तो क्या करा भैया, ज़्यादा आज गुंजाइश नहीं थी, एक फ्यूचर कॉल स्ट्रेटेजी लगाई, एक फ्यूचर बाय किया और एक दो स्क्वायर ऑफ कर दिए और तीस हज़ार पाँच सौ का प्रॉफिट कमा लिया और नाइन मैंने कैश सेगमेंट में पोजीशंस बनाई। अब टाटा मोटर की कॉल को मैंने स्क्वायर ऑफ किया, एक छोटा सा प्रॉफिट कमाया चार हज़ार के आसपास का, क्योंकि मैं टाटा मोटर को लेकर बुलिश था और अच्छे टाइम पे मैंने इसको स्क्वायर ऑफ कर दिया। उसके बाद ये चौवालीस पैंतालीस रुपये बिक गई कॉल, बढ़िया टाइम पे स्क्वायर ऑफ कर दी। रिलायंस के फ्यूचर के तीन लॉट पड़े थे, दो रह गए हैं, एक स्क्वायर ऑफ कर लिया, ये तीन का प्रॉफिट है तो इसको डिवाइड बाय थ्री कर दो तो एक का प्रॉफिट आ जाएगा।
सर ये तीन का प्रॉफिट है।
हाँ
फिर मिस्टेक हुई है मेरे से।
तीन का है ना, पाँच सौ बचे पड़े हैं ना ढाई सौ के, तो ये लगभग बावन हज़ार बटे
हाँ फिर कम फिर कम है प्रॉफिट। सत्रह हो गया ना।
चौदह हज़ार के आसपास का हो गया ना,
सत्रह सर।
बावन है ना,
सत्रह से ऊपर का ही हुआ ना।
हाँ सत्रह हज़ार के आसपास, पैंतालीस सौ तो पंद्रह हो गया ना, सत्रह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हो गया।
सत्रह के क्या? तो सर टोटल प्रॉफिट हाँ।
तो सत्रह ये हो गया, तीन ये हो गया, मतलब इक्कीस हज़ार। मैडम ने थोड़ा दो के हिसाब से निकाल दिया, ये गलत है, ये हो गया लगभग इक्कीस बाईस हज़ार के आसपास का हो गया, इक्कीस हज़ार प्लस का प्रॉफिट।
हाँ मैंने।
ठीक है ना यार, जब ज़्यादा सेंचुरी नहीं बन रही तो दो दो चार चार रन तो लेते रहो ना। तो अगर आप जब चार्ट पे भी जाओगे तो आपको साफ नजर आएगा कि बाजार में ना स्ट्रेंथ नहीं है। ये वाला चार्ट तो अभी भी upper half of Bollinger band है, nifty50 स्ट्रॉन्ग है, पर अगर आप निफ्टी बैंक पे आ जाओगे तो निफ्टी बैंक तो यार चीख चीख के कह रहा है कि बस अब मंदी आनी चाहिए। तो निफ्टी बैंक में मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से कुछ नहीं है, चार्ट के हिसाब से कहेंगे भाई, चार्ट के हिसाब से कमजोरी साफ झलक रही है, बाजार गिरना चाहिए। अब ऑपरेटर खींच दे तो क्या कह सकते हैं, अब लोग बहुत दबा के शॉर्ट कर दे चार्ट के हिसाब से, ऑपरेटर का लो शॉर्ट ये तुम्हारी बजाता हूँ बैंड, बाजार खींच दे, वोलेटिलिटी तो बनी हुई है बाजार। तो भैया इसलिए मैं कहता हूँ कि शेयर बाजार में टिप लेना देना गुनाह है। क्यों भैया, बाजार का कुछ पता ही नहीं चलता, आदमी को अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से काम करना चाहिए। इसलिए मैं किसी को कोई टिप नहीं देता, कोई पूछ भी लेता है तो मैं ये कहता हूँ भाई अपने रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से काम करिए। हाँ, अगर आपको सीखना है तो मेरे व्हाट्सएप पे कॉल स्टूडेंट बन जाइए या यूट्यूब पे। व्हाट्सएप का स्टूडेंट बनने है, बढ़िया प्लान है, सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven, जहाँ मैं वीडियोस और डेमो के माध्यम से आपको सिखाता हूँ। टिप मैं कोई देता नहीं, कोई पूछ लेता है तो हाथ जोड़ के कहता हूँ भैया अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से काम करो, पहले सीखो फिर करो। और DMAT Account खुलवाना तो इसी नंबर पे कॉल करिएगा और Telegram channel जरूर ज्वाइन करिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसी के साथ bye, God bless you, happy investing, और आप stock market के बेताज बादशाह बने।